बिहार में इन दिनों जो चर्चा है वो भोजपुरी स्टार Pawan Singh की है। Pawan Singh ने अपने ट्विटर के हैंडल से जैसे ही ये घोषणा किया कि वो काराकाट से लोकसभा चुनाव लड़ेंगे, वैसे ही बिहार में सरगर्मी तेज हो गई है, क्योंकि Pawan Singh पहले बीजेपी के काफ़ी लोकप्रिय नेता थे और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बहुत बड़े सपोर्टरों में उनकी गिनती होती थी। कई भोजपुरी गाने भी वो उनके लिए गा चुके हैं। लेकिन काराकाट लोकसभा क्षेत्र से चुनाव का अनाउंसमेंट होने के बाद उनके गांव में क्या माहौल है, जोकहरी जो कि उनका गांव है, बड़हरा प्रखंड के अंतर्गत आता है, उनके गांव में उनके परिवार में लोग कैसे उनको सपोर्ट करेंगे, क्या उनका कहना है, हम इन सब चीज़ों को जानने के लिए उनके गांव जोकहरी पहुंच चुके हैं। यहाँ पर ग्रामीण हैं, उनके परिवार के सदस्य हैं, हम उन लोगों से बात करते हैं। Pawan Singh जैसे ही चुनाव लड़ने का घोषणा किए, गांव में आप लोग ग्रामीण होने के नाते, उनके करीबी होने के नाते किस तरीके से महसूस कर रहे हैं?
कि हमारे भाई Pawan Singh काराकाट संसदीय क्षेत्र से चुनाव लड़ने का निश्चित किए हैं और उनको वहाँ के जनता के सपोर्ट से वहाँ चुनाव लड़ने का वो निर्णय किए हैं। तमाम वहाँ के ग्रामीण, तमाम हर हर विधायक विधानसभा क्षेत्र के ग्रामीण उनको सपोर्ट किए हैं। उस आधार पर वो जो है वहाँ से चुनाव लड़ने का निश्चय किए हैं। जोकहरी ग्राम में तमाम हर्षोल्लास के साथ पूरे जनता, हम लोग हर्षित हैं कि हमारे ग्राम से ये निश्चित हो गया है कि Pawan Singh वहाँ से विजेता घोषित हो चुके हैं। ये निश्चित हो चुका है कि Pawan Singh वहाँ से जीतेंगे, क्योंकि वहाँ के जनता का सपोर्ट से वो निर्दलीय चुनाव लड़ने जा रहे हैं। आप लोग तमाम चर्चा इधर का उधर का बहुत सारे सुने होंगे कि आरजेडी तो बीजेपी तमाम, लेकिन चूंकि कि Pawan Singh आरा से लड़ेंगे, यहाँ से लड़ेंगे, वहाँ से उनका जो मन था, कोई भी आदमी चाहता है कि हम अपने ग्रामीण क्षेत्र से लड़ें, लेकिन चूंकि बीजेपी अगर टिकट वहाँ से नहीं दी, आर के सिंह को टिकट दी, तो शुभकामना है उनको भी। पर ये जान लीजिए कि काराकाट विधानसभा की जनता Pawan Singh को बुलाई है और वहाँ से निर्दलीय चुनाव लड़ाने का निश्चय किया है। इससे हम लोगों में पूरे हर्षित हैं और हर्ष उल्लास के साथ तन मन धन से हम लोग काराकाट संसदीय क्षेत्र में चुनाव प्रचार में लगेंगे और हमारा भाई जो है जीत कर निश्चित सांसद बनेगा और जोकहरी और भोजपुर जिला का नाम रोशन करेगा।
गांव के बुजुर्ग व्यक्तियों में आपकी गिनती होती है, Pawan Singh आपके सामने बच्चे होंगे जब वो होंगे, तो जब चुनाव लड़ने की घोषणा किए तो आप लोग के बीच में क्या मन में आया, कैसे किस तरीके से सपोर्ट करेंगे आप लोग?
बहुत खुशी हुई कि मतलब कि Pawan Singh काराकाट से इलेक्शन लड़ने का अनाउंस किए हैं। अब हम लोग का खुशी का ये नहीं है, पूरा गांव, पूरा पंचायत, पूरा जनता सब तैयार है और सब तन मन धन से उनको सहायता करेगा। सब हम लोग जाएंगे वोट मांगने के लिए उनसे।
हाँ, हम लोग में बहुत खुशी है, आज जीतेंगे भी, ये भी गारंटी है।
बीजेपी ने उनको टिकट नहीं दिया, इस बात की नाराजगी गांव में है बीजेपी को लेकर के?
नहीं नहीं, कोई खास बात ऐसा नाराज़गी का कोई ऐसा कुछ बात नहीं है। हाँ, उनको लड़ने का इच्छा था, मान लिया कि यहाँ से टिकट नहीं मिला तो काराकाट के जनता ने मांग किया कि हमारे यहाँ आप आइए, हाँ, हम आपको निर्दलीय जितवाएंगे, तो वहाँ का जनता मतलब कि ठीक है, हाँ हाँ, हम लोग भी इधर से अपना सहायता करेंगे।
चाचा, वहाँ से upendra kushwaha एनडीए के उम्मीदवार हैं और दूसरी तरफ माले के राजा राम सिंह प्रत्याशी हैं, क्या लगता है कि वहाँ पर टफ मुकाबला होगा या आसान रहेगा?
pawan singh के साथ मुकाबला का है, बहुत आगे है महाराज लेके। हाँ, वो लोग अपना लड़ेंगे, कुशवाहा लड़ेंगे, एमएलए लड़ेंगे, वो अथी माले लड़ेगा, वो लोग आपस में लड़ेंगे, ये तो बहुत आगे है।
pawan singh की लड़ाई नहीं है।
हाँ, लड़ाई नहीं है तो बहुत आगे है।
pawan singh पहले भी यहाँ कोई चुनाव लड़ चुके हैं या ऐसा उनके परिवार में कोई?
माने इलेक्शन हुआ है छोटा मोटा, तो ये गांव घर का बात आप समझते हैं आप, ये दूसरा बात होता है, वो दूसरा बात होता है।
नेता बनने का गुण है उनमें?
हाँ हाँ, बिल्कुल है, बिल्कुल है, गुण है, क्या गुण नहीं है, इतना बड़ा कलाकार है, गुण का है नहीं है। हाँ, ऑल इंडिया भ्रमण कर रहे हैं, विदेश भ्रमण कर रहे हैं, और रह गया कोई बात का तो काम का काम सिखाता है। मान लिया कि एक लाइन अपना होता है, लेकिन ज्ञान बुद्धि के माने में तो उनको अब क्या कहना है, जनता चुन रही है, मांग रही है, तब न ऐसा हुआ है।
तो ये pawan singh के परिवार के कुछ लोग थे और उनके गांव के लोग थे। pawan singh ने जैसे ही लोकसभा चुनाव में अपना घोषणा किया कि वो काराकाट से निर्दलीय चुनाव लड़ेंगे, वैसे ही गांव में खुशी का माहौल है। हर्षोल्लास के साथ यहां के लोग का कहना है कि हम लोग तन मन धन से pawan singh के सपोर्ट के लिए तैयार हैं, काराकाट भी जाएंगे और वहां पर pawan singh की लड़ाई नहीं है। वहां पर जो पहले से एनडीए के upendra kushwaha प्रत्याशी हैं और माले के राजा राम सिंह हैं, तो इन लोगों का कहना है कि उन लोगों से इनकी कोई लड़ाई नहीं है, वहाँ का, वहाँ की जनता इनको बुला रही है और जीत इनका सुनिश्चित है। लोकल 18 के लिए भोजपुर से गौरव सिंह।